रेकॉर्डिंग ओन कर लेता हुआ है आल राइट सो लगबक सब आ चुके हैं तो फिर हम आगे चल सकते हैं तो जो हम बात कर रहे थे तो मतलब अभी तक आपने जितने साल जो भी आपने जो है जो भी आपने तरीका इस्तमाल किया होगा इसको बयान करने के लिए इसको इसको बयान करने का तरीका ही ही कि जब आप भक्ती के बारे में कुछ भी जानने की कोशिच करनावतिया और प्रैक्टिस होने के बाद जब आप वाकई मिस्या दो जाएंगे वह भी भक्ति है भक्ति में कोई भी चीज बाहर से नहीं आती है, जिसके बाद वो भक्ति बनती है। यहां तक कि जो यह बात है। इसलिए हमने यह discussion का आगास किया था कि यहां तक कि मिश्रित यानि कि जो मिलावट वाली भक्ति है, वो भी शुद्भक्ति का हिस्सा नहीं है। वह बहुत सारी मिलावट वाली भक्ति लाने के बाद वो शुद्भक्ति नी बन जाएगी। वह मिलावटी भक्ति ही रहेगी। ठीक है। मुझा लगता है बिलकुल एकदम साम सूगया सबको। घबरान गया। नहीं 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 गवरान नहीं है। इमरान खान की यहां पर वो क्या किते हैं ताइद करने नहीं आया। इवे लिला प्रफुजी फर्माइए। इवे लिए लिए प्रफुप। रिकृष्ण प्रफुप। आरी अवाज बोलिये। जी प्रफुप। जिस तरह यह भावद गीता में बताया गया। भावद गीता को तीने स्वह में बाटा गया। कर्म योग, भक्ति योग, ज्ञान योग। वह समझाने के लिए उस चीज़ों को। वह अगर कोई कर्म योग, कर्म योग वह एक अलग चीज़ है जो आप बात कर रहे हैं। योगा लेडर में आप लोग सीखेंगे, सार्वों को बताएंगे और क्योंकि आपने वह सवाल अभी यहां उठा दिया है। और अगर मैंने आप उसका मुक्तसर जवाब नहीं दिया तो वह सवाल आपको परिशान करता रहेगा। कोई भी योग है कर्म योग है यह सारे योग जो है इनका जो कहते हैं जैसे कि समंदर में नदिया जाके मिलती है। और यह मिलते हैं भक्तियोग में जाके हैं तो जब तक आप उसके अंजाम तक नहीं पहुंचतें, तब तक आप सरफ उसी रास्ते के राही माने जाते हैं तो आपको जो है कर्मयोगी ज्ञानयोगी या ध्यानयोगी इस तरी के सब आपको आपको आपकी शनाक्त उस पर होती है पर जब आप अपने मनजिल पर इन यह जो प्रोसेस है यह जो रास्ते हैं इन रास्तों की मनजिल जो है यह भक्तियोग में जाके खत्म होती है जब वहां पहुँंच जाते फिर आपको कर्मयोगी ध्यानयोगी यह नहीं कहां जाता तो वह जो आप भागत गीता की बात कर रहें कि शुद् को पर सूनांदा तो जमदिता है उन्सका अर्जानी वदे रंखी में जाकर अर्वे में झान ईनुद सू अब हम आगे चलते हैं अमने बिलावटी वाली बटी जो है वह उसकी पहचान ली शनाक्त अमने कर ली अब हम बटी के तरफ ने रहेकर अब हम लोगों ने भक्ती के शुद्वक्ति के लक्षन देखे और अब हम चलते हैं आगे तो यह एक और डेफिनेशन जो है जो यह भी आप लोग याद कर रहे होंगे दूसरा डेफिनेशन भी देख लेते हैं अब हम दूसरी डेफिनेशन की और जा रहे हैं पॉट्तम भक्ती प्योर डेवर्शन सर्विस एक बार में समराइस कर लिया इसकी समरी होगे कल और आज के मिलाके अब जो है बहुत मजाएगा जो हिनाबाद अभी इसी का इंतजार हो रहा था यह जो डेफिनेशन अभी तक आप लोगों ने देखी है और मेरे ख्याल से आप लोग के हैंडबुक में भी हैंडबुक में अपना हैंडबुक खोलेंगे जो उर्दुवाला हैंडबुक जो आप लोगों ने प्रिंट करा है हिंदी में अंग्रेजी में वहां पर भी जो है यह एक सो एक सो चार पास पेस के आसपास जो आप देखी लिए लिखा हुआ है वह सब लोग आप निकाल लीजिए क्योंकि आप एक हसीन तमाशा होने वाले दूसरे शलोग पर आप निकाल ले वह निकाल कर रख लीजिए अपने पास क्योंकि अब जो है हम कि इसके अंदर जो है कुछ बसाला डालते ठीक है यह जैसा ही हो गया है हम कुछ मसाला डालते मसाला क्या है कि मापके पूरे क्लास को इन हिस्व में जो है बाड़ देंगे तो जो मैं तीन हिस्व में बाटऊंगा तो उसमें आप आपके पास अभी नोटिफिकेशन आएगा उसको येs कर दीजेगा तो आप उस क्लास का हिस्सा हो जाएंगे यह छोटे-छोटे ग्रुप बन जाएंगे और आपको क्लास में क्या करना है वह मैं आपको अभी पहले बता देता हूं ठीक है मेरा ख्याल है मैं पहले बता देता हूं ताकि आप तो मुझे अंदर जाके बताना पड़ेगा सच्छे कि मैं पहले आप उर्दू का नो बता जिस पर यह लोग लिख यहार मैसेज डाल दो अब हम करेंगे यह अभी मैं आपको तीन क्लासों में बाटूंगा और इन क्लासेज में जो है आप यह करेंगे अपना केस पड़ेंगे आपको मैं कुछ केसेज दूँगा तेक है कुछ कि यानि कि हालात अलग-अलग तरीके के केसेज और आपने देखनाएं कि यह उत्त्क्रवख्ति है की नहीं है अगर है तो क्यूं है और नहीं यह दो क्यूं है यानि कि पूरे थीक है समझाई बात नहीं समझाई तो पूछ लीजे रिशाल जी ठीक है अरे अरे शुद्भक्ति की डेफिनेशन जों पहले देख रहे था ना यह वाला यह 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 इसकी जरूद पड़ेगी इस वाले पेज की जरूद पड़ेगी वह एंडबुक के अंदर है यहां पर यह बना हुआ है और अब मैं आपको क्लासेज में बाटके कुछ केसेज दूँगा तीन ग्रूप बटाओंगा तीन ग्रूप में अलग-अलग केसेज होंगे और अपने अपने ग्रूप के अंदर आप वो केसेज डिसकस करके मुझे बाद में बताएंगे कि इन मेंसे उन केसे में से कौन सा शुद्भक्ती था तो क्यों था और कौन सा शुद्भक्ती नहीं था तो क्यों नहीं था उस पर किसका साया है कर्म का साया है ज्यान का साया ह स्वरू पर तरश्लक्षन के उसमें आप मुझे बताएंगे अब मैं आपको पहले ग्रुप में बाट रहा हूं अभी मैं आपको वह नहीं दे सकता क्या ना मैं पहले केस नहीं दे सकता हूं पहले मुझे आपको ग्रुप में बाट रहा हूं एक मिट मुझे मौका दीजिए सब लोग जो है अभी येस दबा दीजिएगा आप अपने अपने ग्रुप में चले जाएंगे और मैं आपको वक्त भी दूगा मैं आपको वक्त भी दूँगा एक सेकंड में पहले देख रूँ जड़ा टाइम कितना आया एक सेकंड मैं आपको दस मिनिट की महलत दे रहा हूं ठीक है दस मिनिट बात आप लोग वापस यही पर सब लोग जमा हो जाएंगे कि अब क्या करेंगे आप तीनों गृप में से पहल सबसे पहले जैसे अब गृप के अंदर जाएंगे सबसे पहले एक नमाहिंदा अपना मुकरर कर लें यह बोलेगा है अप्र समाइंगे तीन ग्रूप में से एक एक नुमाइंदा बोलेगा ऐसे नहीं सब बोलना शुन हो जाएगे ठीक है जिसको आप नुमाइंदा बनाएंगे वह पहले आप लोगों के तरफ से लिख लेगा सब की राये लेकर लिख लेगा की कौन सा कांसा योग था कांसा शुध्मक्ति था वह लेकले हुआ अपरेंगे तो समझ जाएगा ओप टेंग ओपनाल रूम्स कि अर्ट स्याएगा धनका हुआ कि अर्ट कि अर्ट भॉव्मक्ति कि अर्ट अंद छो कि अर्ट आप ग्रूप नंबर वन में हैं अभी अब ग्रूप नंबर वन में कौन-कौन है एक मिनट मैं ज़र देख लूँ ओके यह मैं अभी आप लोगों को जो है आप वाट्सेप में डाल रहा हूं ठीक है अभी बूल जाओगे यह यह वह वह जाएगा अप लोग प्रलाद देश का दो वाट्सेप उसको देखिए उसमें गूप न आप लोगों का गूप वाने तो गूप नका जो मैंने डाल दिया है गूप वन में सरफ नाम दिखता हूं तक आपको धिःक्राइब है अबूप न आपको मिल जाएगा और यहां भी मैं आपको इस फ़ले चैट में डाल देता हूँ आपके चैट पिंडों पे यह आप लोगों का टास्क है अब करिये मैं जा रहूं है मैं दूसरे ग्रूप में जा रहू हूँ हर दूसरे ग्रूप में आ रहा हूं हर लोगों आपको तॉस्सक्राइब अब यह मैं आपको टो टास्ट दे रहा हूं आप लोग वाटसप ग्रूप में जाईए अभी जो आपका प्रलादेश वाला वाटसप ग्रूप में देखिए आपके ग्रूप के नाम आपका ग्रूप 2 है तो आप लोगों को यह काम करना है यह वाले cases है और इन cases को देखिए कि यह शुद्भक्ती है कि नहीं है और मैं आपके चैट पे भी जो है फिलहाल मैं डाल देता हूं यह वालो जो आपका चैट है इसके अंदर मैं आपको डाल देता हूं यह चला गया ग्रुप टू का exercise तो अब आप लोग जोड़की शुरू हो जाईए मैं तीसरे ग्रुप में जा रहा हूं कि अरे किष्णा कि इस पावना कि यह ग्रुप थ्री है आप लोग ग्रुप थ्री में है दिवे लिला ग्रुव अगरा और बेख़या है यह आपको जेज रहा हूं यह आपको करना है यह वर्ट्सएप ग्रुप है उसको चैक कीजिए उसमें देखिए ग्रुप थ्री तेजस्वान नाम से जो है और सोरी दिवियलिल नाम से आ रहा है यह आपको करना है यानि कि यह सारी चीज़ाइब के निकालनी है इन में से कौन सा जो है शुद भक्ति है कौन सी मिष्षेध भक्ति है मैं आपके चैट में भी डाल रहा हूं यह आपके प्रभु जी वह अभी लाइट हमारी चलेगे दिए प्रभु आपने क्या बताया क्या कुछ दिया अब याप पहले अपने उस वर्ट सब्रूप में जाहिए पर सब्रूप में आपका यह आपका यह गुप थी है उसके मैंने कुछ के सब्सक्राइब इस वाले इसके चैट मे है जो हमने भी आपको दिखाया शुद्भक्ति है कि शुद्भक्ति नहीं है इनका तायूल करना है तो आप अपने लिए अपने ग्रूप में लीडर चोन लीजिए मैं आपके ग्रूप से अभी बाहर जा रहा हूं आपके पास जो वक्त रहेगा बढ़ाएगा सब्सक्राइब है ही कि इस ग्रूप कि यह शुद्भक्त थे स्छवद्व नहीं सब्सक्राइब तो अब कि है कि तक तक दो प्रेपों को जो हुआ हुआ है अज़ने तरफ दूंद पर में तरफ क्रिशना थिज तरी गुरूप में इस अब जिए पर दिए अब जिए वोट्सेप गुरूप पर आप सब लोग नोट करने में बोट पूंता हूं गुरूप नंबर वर ठीक है प्रभू सबसे पहले नंबर पर एक नहें एक अकीदत मंध हरी नारिल खरिता है और उन्हें भगवान के तमाम अभियोक्यों के लिए मंदिर में लाता है दूसरा एक कल विक्ती मंदिर पुजारी अपने गहस्त की देख बाल के लिए मंदिर से माली देख बाल कबूल करता है एक अधितत मंध रोजाना मंदिर में देवता के लिए भोग का नजराना पकाता है और वो अक्सर तैयारियों को जलाता है एक गरस्त अकीदत मंद बाकिद्गी से अपने घर आने वाले वैशनों के पैरों को गुसल देता है पांचवा एक अकीदत मंद लाइफ मेंबर बनाता है क्योंकि वो अपने मजबूए का दस फीज़त अपने इस्तमाल के लिए रख सकता है च्छटा एक गरस्त अकीदत मंद अपने खांदान को बरकरा रखने के लिए दफ्तर में काम करता है तो प्रभू अब यह सब लोगों थोड़ा सा इस विश्य में एक एक बंदाना राय देता जाए बताता जाए कि इसमें क्या क्या है क्या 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 नहीं हरेगिश्णा लबक सबने पर दिया हूँ उपसे प्रभू में सबसे प्रभू बता दू मुझे इसका अब प्रभू जी एक एक बोले बले कोई पहला बोले मैं च्छटा टॉपिक पर बात कर लोगा एक एक बोले और पांच लोग है तो सबको एक एक टॉपिक दिया थे एक यानि प्रभू में पांच वाँगा अनुकुल यह ना है अगर आपको सही लग रहा है तो फीके प्रभू थोड़ा से बताया है प्रभू देख लेए तो बांगी सब लोग तो यानि अपने आपको फैवर दे रहा है थोड़ा सब जी जी प्रभू तो यह यह एक यह पर लिए न सिकौन बॉलेगा . तो आप दिखने पोड़ू है , प्रावचे मचे नहीं बोला जाएगा , सौरी , मुझे तो यह एक ही टॉपिक सामगो है , 5 वा प्रभू , क्या नम है , प्रभू आप प्रभू ऑप स्ब्वम्न प्रभू ? ना इसा है कि प्रभु जी ने हमें ये जो चार्व चीज़े दिये ना इसमें हमें चर्चा करनी है यानिकि इसमें से सेष्ट कौन है और जो दफ्तर में काम कर रहा है घर के लिए बोजन बना रहा है देवताव को बहुत कर रहा है उसके डिफैंड करके बताना प्रभु जी तो इसरा से जो है इनका एक-एक भक्त है वो अपने इसाब से जो भी उसका टॉपिक है उसके उपर अपना मनो भल बताएगा अपना विचार बताएगा कि ये क्या सई है या ये किस तरह से है यानि घर पर दफ्तर में काम करता है अब अब यहां करेंगे अच्छा कुमारी माता जी ओफ्तर माता जी अपना कौन साथ ले रहे हैं प्लीज बताएगे अब ब्लीज आपको यह जोईन कर लेंगे क्योंकि आपने वह सिक्स्लिया है वह हम अपनी डिस्कस करेंगे नुमाइंदा हमारा एक ही बोलेगा ना तो आप पीज अपना कोई टॉपिक नहीं जल्दी से ना अच्छा कौन सा समझा रहा है माता जी आपको नंबर वन ठीक है एक मिन्ट अच्छा प्रभू लिए वह अपनी राय दे फिर हम उसको करेक्शन कर लेंगे प्रभूजी एक सोतन मुकंद प्रभूजी हरेकिश्ण प्रभूजी तो अपने प्रभूजी सबसे पहले नमर पर जिसने पहला पॉइंट लिया था वो अपनी राय दे पढ़ने के बाद जल्दी से जरा हरे गिश्ण पढ़कर बताएं प्रूजी किया राया आपको क्या मतलब इसमें देखने को मिल रहा है इस पढ़ने के वाद सबसे पहले नमर को पहले नमर मेरा थान पुदू ठीकि चले बताएं आप बताएं प्रूजी यह हमारा पास तीन पॉइंट तो यह उत्तम भगती है सबसे बागवान को अची लगती है यह प्रूजी इसमें आप भगत लोग और कुछ एड़ करना चाहते हैं इसमें कि इसमें और इसको और कैसे बटर किया जाए कि क्योंकि यह भगवान की ख्वाइश थी कि जो भगवान की ख्वाइश दो उसके मताबिक इंसागी बगभी तो तम प्रभू टाइम बहुत कमें बहुत कमें ओनली वन इनाफ मिनट प्लीज पोड़ा नेक्स्ट बताएंगे प्रभू बस मुकंद प्रभू जी आप ज़र एक्टिव होंगे सामने प्लीज मेरे पास आएंगे अब पूरे पॉर्प को अपने पढ़ लिया है तो आपने अगये डिफाइन करना हमारे नुमाइन की आप तरे हैं ठीक है ठीक है ठीक है प्रभु जी तो प्रियास करता हूंग हूं पढ़ रहे हैं तो पॉइंट के लिए वह दफकर में काम करना तो बगवान को कहा था ना युद्ध के लिए अर्जान को कहा था ना यह नहीं कहाथा कि अपने काम सारे छोड़ दो यह जहां हो जो करते हो करो जहां हो वहीं रहा हो लेकिन तुम युद्र करो तुमारा अधर्म में शत्री हो तो हमारा धर्म हम गलिशत में तो हमें घर संसार चलने के लिए काम करना पड़ता है लेकिन वह कमाते हैं निदstag कि शेवामें करना झास करना लेकिंन कि टो यहां वी तो फाइब फाइब रेवले, फाइब फाइब रेवले, फाइब फाइब रेवले, चीक, बस अब सब लोगे बारेटिए तरवी, अनु कोलिए ना, ओके, तो यह थिए, आ ख़िए आ ख़िए, ख़िए, तो यह गलात ना प्रभू, यह यह आए, शुद्बक्त नहीं है, नहीं है, शोलह भी नहीं है, सत्रा भी नहीं है, तो प्रभू दुबारा बताएंगे प्रभू एक बार रिपीट देख लें सत्रा जो एशुद्ध भक्ति नहीं है प्रभू स्टार्ट से शुरू करेंगे हैं तेरा तो नहीं है चाहुदा भी नहीं है अंद्रवाएंगे शोला नहीं सत्रा नहीं है तो वीडियो आंगे वीडियो आँगे वीडियों करो जी जी इल्व टीरा नहीं चाहिए अनगे चाहिए वीडियो準 परफ़ चाहिए अनगे वीडियों करो अरेकिस्ण प्रभुई तो आप दिस्केशन इंग करेंगा जाएंगा तो आप दिस्केशन इंग करेंगा जाएंगे अब नौ मिनिट आगए यह यह वाला रूम भी बंद हो जाएगा तो हम पहले एक ग्रूप ले लेते हैं एक ग्रूप लेने के बाद हरेकिस्ण प्रभुजी मैं गुरूप वन में था तो यह यहां पर ट्रास्वर हो गया ग्या गुरूप ट्राइम खतम हो गया देखेंगे ना आपके नीचे आन है अब लुग पता निच कहां है अभी तब इसको कोई किसी को बुला रहे हैं किसी को बुला रहे हैं अब लुग सबके साहत है यहां देखिए नीचे सब लोग 22 के 22 लोग आप लॉज भी गया गया ताकि आप जो है इदर उदर की बाते ना करें इसे नहीं मानेंगे अच्छा बंद होगे अपने आपी ठीक तो अब हम एक एक कर ग्रूप्स में चलेंगे और पहला ग्रूप का अभी चलेगा तो शायद देखते हैं कि यह बनता है आगे तो कि अभी डिसकेशन बंद हो जागा पाच्छे मिनट के अंदर नया लॉग इन करना पूड़ेगा तो हम फस्क्रूप पे आ रहे हैं पहला ग्रूप था पहला ग्रूप किसका अधित्यव का ग्रूप का पहला ग्रूप आपका पहला ग्रूप था त बागी सब के माइक्रोफोन आफ पर लेजिए शाम मुकुंत्र बोलेंगे शाम मुकुंत्र वह आपके पीछे से दुनिया वर की आवाज आ रही है आपको ध्यान देना पड़ेगा पीछे शोर ना है अरे कुछना प्रभुजी मैं एक जगह पर आया हूं तो वहां पर अभी शोर नहीं आए गया था ठीक है आवाज आ रिये प्रभुजी आ रिये तो हम मैं एक करके मैं वह बोलता जाता हूं आप इसमें बताईएगा कि य आपका डिवोटी पर्चेस एक भक्त में जो है वह नारियल पानी वाला नारियल खरीदा है और वह मंदिर में लेकिया आया है ताकि उससे भगवान का अभिशेक हो सके यह क्या है यह अबिला शुम्निया है ठीक है वेरी गुड शुद्बक्ति है ओके दूसरा है एक मंदिर में रहने वाला पुजारी जो मंदिर के मंदिर में रहता है वो जो है पैसे लेता है मंदिर से ताकि जो है उसका घर चल सके जो जो बताए थे उसमें से क्या था तीन जो चीजे है एक तो पूछ रहें आप से अन्या अभी लाशा में आता है अभी लाशा के अंदर आ रहा है ओक ठीक है चलेगा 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 तीसरा है अब एक भग जो है भोग बनाता है और अक्सर जो है भोग जला देता है अक्सर जला देता है अब जाते उसका बूद अधित्य प्रूब हाथ मीचे कीजिए अधित्य का तो उसकी निश्टा अभाग्वान के फ्रतित थी पर वहं कारियर गलत हो गया तो तो वह कौन एक तो है दीटेद्व क्या है वो अनुकूल अनुकूल है प्रतिकूल है क्या है यह अनुकूल है प्रभजी जी अच्छा परभू लेशा वजय तरह आपने नुमाहिने क्यों चुने को यह और बताएगा तो अरेकृष्णा जल्दी जल्दी बताएगे बंदूने वाले जी प्रभू जी जीसे अनुकूल इसी लिए के रहे क्योंकि वह भगवान के लिए भोग तो बना रहा है पर कारिये गलत हो गया उसकी निष्टा तो भगवान के प्रति थी अगर रोज भोग जलाता है तो इसका मतलब क्या है रोज आगर रोज जलाता है वह तो गल्द लिखा है ना लिखा यह अक्सर जलाता जलवा देता है तो यह शुद्ध का हिस्सा नहीं आएगा अब चौथा एक भग जो है अपने घर बे जो भग आते हैं उनके चरन जो है धोता है जो भी वैस्टन की घर आते उनके चरन दोता है यह क्या है यह अनुकुल है प्रभजी तो क्या माना जाएगा यह क्या माने इसको यह शुद्वक्ति माने जाए शुद्वक्ता का जो लक्षन है वो माना जाए ठीक होगा पाश्वा ले लिजिए एक भग जो है लाइफ मेंबर डूसरों को जा जाके जो है उनसे इसकौन के नम पर पैसे लेता हुने मेंबर बनाता है ताकि उसको दस परसेंट जो है उसमे पर आखरी यह एक गरस्ता जो है आफिस में काम करता है ताकि वह अपने परिवार को जो पाल सके जो वह वह सारे महां यह क्या है यह आए यह अब यह अब यह तो नहीं है परंटु वैसे वह मान के यह चल रहा है कि यह भगवत सेवा है तो इस हिसाब से जो है उसकी निश् कि आदो कूल में शुमार हो गया बात बढ़िया रूप नंबर वन फिनिश रूप नंबर टू और अजरा बताएं कौन था आपका मुमाइंदा हाथ कड़ा कीजिए अरे किश्ण परूब तो यह वाले आप बोल रहे है ना आम बोल रहे है जल्दी बताएं अरे किश्णा परूब हमारा नुमाइंदा अर्जुन परूब जी शुरू हो जाए यह जो है वो परवादान संसकार करा रहे है ताकि वो जो है भग बच्चे जो है अब वो आएं दुनिया में जी हां यह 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 प्रभू मेरे साब से शुद्भक्ती में है इसका माइक्रोफोन आने इंदे लोग के भी माइक्रोफोन इस्तमाल करने की वो निया है शोर मच रहा होता है तो देखता नहीं सुनता नहीं कैसे डिस्केशन करेगा आदमी किसी को बहुता हूं माइक्रोफोन अन करे तो लगता है सब की लट्री लग जाती है कि अपने माइक देदू का थोड़ा इश्व आ रहा है माइक में ना कोई भी जिसको बिचारा बोले उसको तो देना माइक बागते लोगों अपना रखें तुसरा दूसरा एक भक्त ने जो है घर में जो है काली माता की तस्वीर रखी हुई है क्योंकि वह काली माता जो है हुए नमास्ति है क्या है क्या है क्या है क्योंकि बहुत अच्छा एक संकीरतन भाग